नमस्कार दोस्तों, पिछले साल पहली बार Myanmar के पास कोई Submarine आया था। मतलब कि ये जो Submarine है Myanmar के लिए पहला Submarine था और ये Submarine दिया गया था भारत के द्वारा। अब भारत को चैलेंज करने के लिए आप देख सकते हो चाइना ने भी यहां पर Myanmar को एक Submarine गिफ्ट के तौर पर दिया है। ये आप देख पाएंगे, China provide Submarine to Myanmar junta. तो इसके बारे में हम डिटेल से समझेंगे और आपको पता है कि Myanmar में स्थिति काफी ज्यादा खराब है। जो डेमोक्रेटिक इलेक्टेड गवर्नमेंट है उसको हटाकर आर्मी ने टेक ओवर कर लिया है। तो चाइना किस तरह से गेम प्लान कर रहा है ताकि Indian Ocean रीजन के अंदर अपना जो विस्तार है उसको और ज़्यादा बढ़ा सके, इसको हम समझने की कोशिश करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर StudyIQ dot com पर जा सकते हैं, वहां पर सभी जानकारी आपको मिल जाएगी। इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में आपको सभी एमसीक्यूज मिल जाएंगे। चलिए सबसे पहले हम देखेंगे एग्जैक्टली अभी हो क्या रहा है, हम इसकी चर्चा क्यों कर रहे हैं। देखिए, चाइना के पास काफी पुराना जो Ming class diesel electric Submarine, ध्यान रखिएगा डीजल इलेक्ट्रिक Submarine है, जिसका मॉडल जो है टाइप 035B बताया जा रहा है, वो यहां पर Myanmar की जनता को दे दिया गया है। जाहिर सी बात है कि भारत के प्रेजेंस को एक प्रकार से काउंटर करने के लिए चाइना इस तरह की पूरी चाल चलता हुआ दिख रहा है। और Myanmar के जब अंदर इसको लॉन्च किया गया, कमीशन किया गया, तो इसका नाम आप देख पाओगे यूएमएस मिन ई रखा गया है। और ये बेसिकली जो पूरा कमेमोरेशन हुआ था, सेरेमनी की गई थी Myanmar नेवी के द्वारा, तो वहां के जो मिलिट्री जनता चीफ हैं सीनियर जनरल मिन होंग एलेंग, तो उनके द्वारा इसको पूरा अटेंड किया गया। अब इसके अलावा अगर आप देखिए तो ये जो डीजल इलेक्ट्रिक Submarine है जो दिया गया है, इसका दो मेन फंक्शन है। एक है कि अटैक Submarine करना, स्टॉप गैप अटैक Submarine करना, और दूसरा है ट्रेनिंग वेसल, ट्रेनिंग के तौर पर भी काम करेगा और यहां पर किसी प्रकार का अटैक वगैरह करने में भी काम आएगा। और चाइना एक प्रकार से आपको मैं बता दूं कि Myanmar के लिए काफी सारे जो इक्विपमेंट्स हैं मिलिट्री से रिलेटेड वो सप्लाई करता है, चाहे फाइटर जेट्स की बात करिए, नेवल शिप्स की बात करिए। इनफैक्ट इसके अलावा जो फाइटर जेट्स हैं वो Myanmar के पास रशिया और पाकिस्तान के थ्रू भी आते हैं। इसके अलावा यहां पर ऐसा कोई डाउट नहीं है कि ये जो हुआ है इसकी वजह से फर्दर Myanmar के अंदर जो सिटीजन्स हैं वो प्रोटेस्ट करेंगे चाइना के खिलाफ, क्योंकि आपको याद होगा फर्स्ट फरवरी को जब वहां की मिलिट्री ने टेक ओवर कर लिया था, तख्ता पलट किया था, उसके बाद चाइना के खिलाफ काफी ज्यादा आक्रोश था वहां पर कई लोगों के द्वारा, और करीब तेरह से चौदह जो चाइनीज बैक्ड फैक्ट्रीज हैं वहां पर अटैक किया गया था लोगों के द्वारा और एक प्रकार से लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे। तो जो प्रो डेमोक्रेसी प्रोटेस्टर्स हैं उनका यह कहना है कि चाइना के जितने भी प्रोडक्ट्स हैं उसको आप अपोज करिए, उसका कंजम्पशन मत करिए। तो ये सारी चीजें आपको देखने को मिलेंगी। अब इसका सिग्निफिकेंस क्या है, मतलब कि ये जो डीजल इलेक्ट्रिक Submarine दिया गया है चाइना की तरफ से गिफ्ट के तौर पर, इसको किस सिग्निफिकेंस से देख सकते हैं, क्योंकि इसका मेन इंपॉर्टेंट पार्ट यह है, रिसेंटली अगर आप इंटरनेशनल न्यूज कवर कर रहे हो तो जो हमारे फॉरेन सेक्रेटरी हैं हर्ष श्रृंगला, उनका विजिट हुआ था अभी जस्ट एक हफ्ते के अंदर ही, ट्वेंटी सेकेंड, ट्वेंटी थर्ड दिसंबर को वो Myanmar गए थे और वहां पर पहला हाई लेवल विजिट किया गया था आफ्टर दिस पर्टिकुलर कू। ये जो भी आपका सू की, ऑंग सैन सू की गवर्नमेंट को हटाया गया उसके बाद ये पहला विजिट था। और इनफैक्ट मैं आपको ये भी बता दूं कि वहां पर वो रिक्वेस्ट किया गया था, अभी ये ऑफिशियल रिपोर्ट नहीं आई है, लेकिन यहाँ पर मीडिया के सोर्सेज से खबर यही बताया गया है कि वहां पर हम चाहते थे कि जो ऑंग सैन सू की हैं उनसे मुलाकात की जाए, जहां पर भी हाउस अरेस्ट करके जेल में जैसे भी रखा गया उनसे मुलाकात की जाए, लेकिन वहां की Myanmar की जो मिलिट्री है उन्होंने ये रिक्वेस्ट को नकार दिया था। तो ये सारी चीज़ों के बीच यहाँ पर भारत कोशिश कर रहा है एक तरफ से चीज़ों को सुधारने का, लेकिन चीज़ें उतनी सक्सेस नहीं हो पा रही हैं और इसी का फायदा यहाँ पर जो चाइना है वो उठाने की कोशिश कर रहा है। और आप देख सकते हो यहाँ पर जो भारत है, मैं आपको बता रहा था, उसने पिछले साल ही अक्टूबर में जो Myanmar है उसको ये वाला जो Submarine है आप देख पाओगे, China with an eye on China India gift submarine to Myanmar. और ये जो Submarine हमने गिफ्ट, ये जो हमने दिया है Myanmar को, ये सोवियत एरा का किलो क्लास Submarine है। और बेसिकली एक प्रकार से आप कह सकते हो हमारा भी यही मकसद था कि जो चाइना जिस तरह का इन्फ्लुएंस कर रहा है उसको कम किया जाए। इस पर्टिकुलर Submarine की हम बात करें तो ये आईएनएस सिंधुवीर है, ध्यान रखिएगा। और इसको इंडियन नेवी में 1988 में यहाँ पर कमीशन किया गया था। और उसके बाद क्या है कि बहुत ही अच्छे तरीके से इसको रिफर्बिश कर दिया गया है बाय हिंदुस्तान शिपयार्ड के द्वारा। और 3000 टन का डिस्प्लेसमेंट इसका जो वेट है वो आपको देखने को मिलेगा। 300 मीटर डेप्थ तक ये जा सकता है, 18 नॉट्स की टॉप स्पीड देखने को मिलेगी। तो ये Myanmar के लिए पहला Submarine था और भारत ने यही कोशिश किया था कि उनको थोड़ा सा स्ट्रांग बनाया जाए, बेहतर करने की कोशिश की जाए। लेकिन याद रखना है आपको, पिछले साल हमने दिया था जब डेमोक्रेटिक इलेक्टेड गवर्नमेंट वहां पर काम कर रही थी, लेकिन उसके बाद से चीजें काफी ज्यादा चेंज हो गई हैं। अब ये सारी चीजों को आप किस तरह से देख सकते हो, ये जो भारत और चाइना के बीच में पूरा टसल देखने को मिल रहा है, क्योंकि यहां पर मेन जो चाइना है वो स्ट्रैटेजिक स्पेस लेना चाह रहा है भारत के जितने भी नेबरहुड है, चाहे पाकिस्तान, अफगानिस्तान, नेपाल, हर जगह अगर आप देखिए, और जो पूरा Indian Ocean रीजन अगर आप देखोगे तो वहां पर उसको अपने अंडर में ज्यादा इन्फ्लुएंस लाना चाहता है। इनफैक्ट मैं आपको बता दूं, बांग्लादेश को बहुत ही कम दाम पर, बहुत डिस्काउंटेड प्राइस पर उसने दो मिंग क्लास के Submarine यहां पर 2016 में दिए थे, चाइना ने दिए थे बांग्लादेश को। तो India के पास तो आप देखिए इतना ज्यादा हमारे पास पैसे तो है नहीं, ना तो हमारे पास डिफेंस प्रोडक्शन है कि हम चाइना को मैच कर पाएं कि इतनी सारी चीजें हम दे सकें अपने आसपास के नेबरहुड को, लेकिन हमें अपनी जो एफर्ट है उसको लगातार जारी रखना पड़ेगा। जहां तक चाइना की बात है तो इनफैक्ट मैं आपको बताऊं तो चाइना Myanmar इकोनॉमिक कॉरिडोर ये बेसिकली क्या करता है, चाइना का जो यूनान प्रोविंस है उसको Indian Ocean रीजन के साथ कनेक्ट कर देता है। ये आप देख रहे हो यहाँ पर। तो ये जो कॉरिडोर है ये चाइना अगेन इसी मकसद से बनाता है ताकि यहाँ पर भारत का जो इन्फ्लुएंस है उसको कम किया जाए। और ये सारी चीजें जाहिर सी बात है कि जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है उसके तहत चाइना यहां पर करता आ रहा है। इसके अलावा आप देख सकते हो कि जो Myanmar है वो पिछले 20 वर्षों से कौन-कौन से देशों से यहां पर कितना आर्म्स को लिया है, इंपोर्ट कराया है, सबसे ज़्यादा रशिया से लेता है 43%, 41% चाइना। रशिया और चाइना सबसे ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद भारत से बहुत कम है, जस्ट 4%। तो हम उसको मैच नहीं कर पाएंगे, यही इसीलिए मैं आपसे ये चीज़ कर रहा था। तो ये जो आंकड़ा अगर आप देख रहे हो ना, तो यहाँ पर चाइना और रशिया का काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस देखने को मिलेगा। अब क्वेश्चन ये आ रहा है कि इन सारी चीज़ों को काउंटर करने के लिए फिर भारत क्या कर रहा है। देखिए, भारत ने कोशिश तो की है यहाँ पर जो वहाँ की मिलिट्री है उसके साथ टाइज को बढ़ाया जाए, क्योंकि आसियान में अगर आप देखोगे जितने 10 देश हैं उनमें से सिर्फ यही एक ऐसा देश है जिसके साथ हमारा 1600 किलोमीटर की जो पूरी बाउंड्री है यहाँ पर वो जुड़ते हुए देखने को मिलती है। मिलिट्री बाउंड्री भी, जो मैरीटाइम बाउंड्री है वो भी यहाँ पर आपको जुड़ती हुई देखने को मिलेगी। तो डिस्पाइट आपने देखा होगा यूएस ने काफ़ी हार्ड स्टैंड लिया है, वेस्टर्न कंट्रीज ने बहुत हार्ड स्टैंड लिया है Myanmar के ऊपर, क्योंकि जो मिलिट्री के द्वारा तख्ता पलट हुआ है। लेकिन उसके बावजूद भी भारत ने कोशिश की है कि यहाँ पर जो अपने टाइज हैं उसको बढ़ाया जाए। भारत ने जो मिलिट्री इक्विपमेंट्स हैं पिछले कुछ वर्षों से, जैसे कि यहाँ पर मैरीटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्ट हो गया, नवल गन बूट्स हो गए, लाइट वेट टॉर्पीडोज हो गया, जो आर्टिलरी गन्स हो गए, मोटर्स हो गए, बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो छोटी मोटी चीज़ें होती हैं जहाँ पर जरूरत पड़ती है डे टू डे बेसिस पर, वो सारी चीज़ें भारत ने प्रोवाइड करने की यहाँ पर कोशिश की है। लेकिन इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि जो, जो Myanmar है वो भी बहुत जल्दी रियलाइज करेगा कि ये जो Submarine दिया गया है चाइना के द्वारा, ये एक आउटडेटेड Submarine है, आपको समझना है ये बहुत पुराना और एक आउटडेटेड Submarine है और प्रीवियस जनरेशन वेसल है एक प्रकार से आप कह सकते हो। जहां तक क्वेश्चन है कि भारत ने जो Submarine प्रोवाइड किया था 3000 ton kilo class INS Sindhuvir, ये भले ही 31 ईयर्स ओल्ड हो, लेकिन हमने उसको प्रॉपर मॉडर्नाइज करके दिया था, रिफिट करके दिया था। हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा काफी अच्छे से उसको रिफर्बिश किया गया, तब जाकर हमने प्रोवाइड किया था Myanmar को। लेकिन इस सारी चीजों को धीरे धीरे रियलाइज किया जा रहा है। चाइना अपनी गेम को लगातार बढ़ाता जाएगा। आप समझिए, पाकिस्तान को बहुत सारे जो Submarine वगैरह हैं, conventional Submarine with air independent propulsion, ताकि वो पानी में ज़्यादा लंबे समय तक रह सकें, ये सारी चीज़ें चाइना लगातार देता रहेगा और इन्फ्लुएंस को बढ़ाता रहेगा। स्टिल हमें इसके बावजूद भी जो चीज़ें हैं उसको बरकरार रखना है और चाइना को किसी प्रकार से काउंटर करने की कोशिश करनी है। हम सेम चीज़ तो नहीं कर सकते, लेकिन हाँ, जैसे मैंने आपको बताया कि हम अगर चीज़ों को प्रोवाइड कर रहे हैं तो सही इंटेंशन से कर रहे हैं और सही क्वालिटी प्रोवाइड करते हैं, ये आपको देखने को मिलेगा। तो देखते हैं आगे क्या होता है। चाइना और Myanmar का जो रिलेशन है, यहाँ पर जो Submarine प्रोवाइड किया गया था, आई होप कि इससे रिलेटेड जो भी एक कॉन्टेक्स्ट है वो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हैं कि जो नवल Submarine INS कलवरी है, ये कौन से देश के पार्टनरशिप के साथ हमने यहाँ पर लिया है, बनाया है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.